Hello guys, welcome to a new video तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने WhatsApp अकाउंट में 2-step verification को on कर सकते हैं और अगर आपको नहीं पता कि 2-step verification क्या होता है और क्यों होता है तो इस पर मैंने पहले से एक वीडियो बना रखा है जिसको आप उपर eye button पर करके देख सकते हैं और वैसे मैं आपको short में बता देता हूँ कि WhatsApp में 2-step verification को on करने से अगर आप या कोई भी आपके WhatsApp अकाउंट को दूसरे डिवाइस में या कहीं और लॉग इन करने का सोचता है तो सबसे पहले उसको एक password देना होगा बीना password authentication के वह आपके WhatsApp अकाउंट को लॉग इन नहीं कर सकता तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने WhatsApp पो ओपन कर लेना है और WhatsApp को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको उपर 3.1 टैप करना है और यहाँ से आपको नीचे setting वाले option पर टैप करना है यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे उपर account वाले option पर टैप करना है और यहाँ से आपको two step verification पर टैप करना है यहाँ से आप two step verification को enable करने के लिए enable पर टैप करेंगे और यहां से आपको six digit password चूज़ करना होगा तो जैसे मैं यहां पर चूज़ कर लेता हूं और password चूज़ करने के बाद आपको एक बार confirm करना होगा password और password confirm करने के बाद आपको यहां पर एक email डालना होगा इमेल डालने से क्या होगा कि अगर जब भी आप अपना password भूल जाएंगे तो इस email की help से आप अपने password को recover कर सकते हैं तो मैं यहां पर एक email डालने के बाद आपको next पर click कर देना है और फिर से आपको अपना email confirm करना है और email confirm करने के बाद यहां पर आपको save पर click कर देना है और save पर करने के बाद यहां पर आपका two-step verification enable हो जाएगा और यहां से आपको done पर tap कर देना है तो इस तरह से आप यहां से अपने two-step verification को on कर सकते हैं और आप अपने WhatsApp security को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और अगर आपको कभी password को change करना हो तो यहां से आप change pin पर tap करके अपने password को pin code change कर सकते हैं और यहां से email address भी change कर सकते हैं तो इस तरह से आप two-step verification की मदद से अपने WhatsApp security को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं so well guys thanks for watching this video bye bye and take care